हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका दोस्त Ravindra Sharma. दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्टेरॉइड्स के बारे में। दोस्तों, कोरोना से संक्रमित गंभीर मरीजों को डॉक्टर द्वारा स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं और यह कई बार बहुत अधिक मात्रा में भी दिए जाते हैं। तो आइए जानते हैं कि कोरोना से जो संक्रमित मरीज हैं उनको स्टेरॉइड्स क्यों दिए जाते हैं। स्टेरॉइड्स की वर्किंग प्रिंसिपल को समझने से पहले पहले हम हमारे इम्यून सिस्टम को समझ लेते हैं। दोस्तों, जब हमारे शरीर में कोई वायरस प्रवेश करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाता है। हमारा इम्यून सिस्टम उतना ही एक्टिव होता है जितना कि उस वायरस को मारने के लिए आवश्यक होता है, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम उस वायरस को पहले से जानता है। परंतु क्या हो जब कोई नया वायरस हमारे शरीर में प्रवेश कर जाए, जैसा कि कोरोना वायरस जो कि हमारे शरीर के लिए बिल्कुल नया है। तो दोस्तों, यदि कोरोना वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करता है, मतलब कोविड-19 वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करता है, तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है वह एक्टिव तो होता है, पर उसे खुद को यह पता नहीं रहता है कि उसे कितना एक्टिव होना है। तो वह बहुत अधिक एक्टिव हो जाता है और इम्यून सेल्स को भी बहुत ज़्यादा एक्टिव कर देता है। जब हमारे शरीर की इम्यून सेल्स जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं तो वह साइटोकाइन्स जो है वह बनाने लगती हैं। साइटोकाइन्स जब बनाने लगती हैं तो साइटोकाइन्स बहुत ज़्यादा बनने के कारण जो इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। दोस्तों, इन्फ्लामेशन क्या होता है? इन्फ्लामेशन यह होता है कि जब साइटोकाइन्स जो है इतनी ज़्यादा मात्रा में बन जाती हैं कि वह हमारे खुद के जो सेल्स होते हैं और जो टिश्यूज होते हैं उनको ही डैमेज करने लगती है। तो इसी कारण से जो है हमें स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन दिए जाते हैं। स्टेरॉइड्स क्या काम करता है? स्टेरॉइड्स यह काम करता है कि जो हमारे शरीर का जो इम्यून सिस्टम है उसको सप्रेस कर देता है, उसको कमज़ोर बना देता है। आइए दोस्तों, इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। दोस्तों, एक राजा है ए और उसके पास सेना है 1 लाख की। दोस्तों, उसे यह तो पता है कि एक दूसरा राजा जो कि है बी, वह उस पर आक्रमण करने वाला है, परंतु उसे यह नहीं पता है कि उसके पास कितनी सेना है और ना ही राजा बी को यह पता है कि ए के पास कितनी सेना है। तो दोस्तों, राजा बी जो है वह 5 लाख की सेना लेके आता है। दोस्तों, जब वह वहाँ मैदान में पहुँचता है तो एक तरफ 1 लाख की सेना होती है और दूसरी तरफ 5 लाख की सेना होती है। दोस्तों, जो 5 लाख की सेना होती है वह इतनी ज़्यादा उत्साहित होती है क्योंकि वह बहुत ज़्यादा होती है कि वह जो 1 लाख वाली सेना है उसको मारने लगती है और साथ में वह खुद के सैनिकों को भी मारने लगती है।
दोस्तों आइए अब चलते हैं अपने मेन पॉइंट पर। कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में एक्टिव हो जाते हैं, वह अपने क्लोन्स तैयार कर लेते हैं लंग्स में, और हमारे शरीर में जब हमारा इम्यून सिस्टम इतना ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और साइटोकाइन्स रिलीज करने लगता है तो वह कोरोना वायरस को मारने के साथ में हमारे खुद के सेल्स को और टिश्यूज़ को भी मारने लगता है। और ऐसा करने से बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखी गई हैं। कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति के लगभग 7 से 10 दिन के बाद हमने सुना है, देखा है, हमने ये नोटिस भी किया है कि मल्टी ऑर्गन फेलियर हो जाते हैं, लंग्स जो है वो ख़राब हो जाते हैं, किसी की किडनी ख़राब हो जाती है, लीवर ख़राब हो जाता है। तो ये रीज़न यही है, इसको रोकने के लिए जो है स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल किया जाता है। स्टेरॉइड जो है उसको इम्यून सिस्टम को बिल्कुल कमज़ोर कर देता है, सप्रेस कर देता है। तो ये तो सारी बात आपको समझ में आ गई। आइए जानते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं। दोस्तों स्टेरॉइड्स के अधिक इस्तेमाल से बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। सबसे पहला है कि ये एंटी इन्फ्लामेशन गुण होता है, इन्फ्लामेशन को कमज़ोर करता है, तो एंटी इन्फ्लामेशन इसमें हो गया। दूसरा ये है कि ये हमारे इम्यून सिस्टम को इतना कमज़ोर कर देता है कि दूसरी बीमारियां हमारे शरीर को आसानी से पकड़ सकती हैं, जैसे म्यूकर माइकोसिस है, राइजोपस है, ये एक ही फैमिली के हैं दोनों, जैसे ब्लैक फंगस है, वाइट फंगस है। तो जब इनको पता चलता है कि हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो गया है तो ये उसका फ़ायदा उठाते हैं। तो यही तो सिस्टम होता है कि ये उसका फ़ायदा उठा लेते हैं। तो दोस्तों ये तो इनके नुकसान हो गए। इसके अलावा और नुकसान है कि जो स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल जब हम करते हैं तो शरीर में ग्लूकोज़ की लेवल बढ़ जाता है, शर्करा बढ़ने लग जाती है। तो सीधा सा कहने का मतलब ये है कि जिसके डायबिटीज़ है, डायबिटिक जो पेशेंट्स हैं, उनको अगर स्टेरॉइड का इस्तेमाल दिया जाता है तो बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। देखा गया है कि डायबिटिक जो पेशेंट है उनका जो डायबिटीज़ का लेवल जो है 400 से ऊपर पहुंच जाता है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और इसके अलावा जो जिनके पेट में अल्सर हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। कई बार तो जो है अल्सर, जो गैस्ट्रिक अल्सर होते हैं तो उसमें पेट में जलन होने लग जाती है, जो पाइल्स की प्रॉब्लम्स भी बन जाती हैं। तो ये इस तरह से जो है प्रॉब्लम्स होती हैं। अच्छा, अब हम ये जानते हैं कि किन लोगों को स्टेरॉइड जो है उनको नहीं देना चाहिए या उन्हें नहीं लेना चाहिए। पहली बात तो हम आपको ये बता दें कि स्टेरॉइड जो है खुद से आपको नहीं लेना चाहिए, ये सेल्फ मेडिसिन नहीं है स्टेरॉइड। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यह मेरी आपसे पर्सनल सलाह है आपको। हालांकि स्टेरॉइड का इस्तेमाल तो आप ज़रूर बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करें, तो ये सेल्फ मेडिसिन है भी नहीं। तो दोस्तों किन लोगों को स्टेरॉइड नहीं दे सकते हैं, नहीं दी जानी चाहिए, बहुत ही सावधानी रखनी चाहिए। जैसा कि हमने बताया कि शर्करा बढ़ जाती है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, तो सीधी सी बात है कि डायबिटिक जो हैं लोग उनको स्टेरॉइड ज़रूरत जहाँ तक हो, संभव हो वहाँ तक उनको नहीं दें, और अगर डॉक्टर अपनी जानकारी से दे रहा है तो वो बहुत ही सोच समझ के बहुत ही ध्यान से इनको देना चाहिए। दूसरा, जो लोग किडनी के पेशेंट हैं या फिर जो हार्ट के पेशेंट हैं, उन लोगों को जो है लीवर के पेशेंट हैं, जो बीमार हैं या जिनका इम्यून सिस्टम पहले से बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उन लोगों को ये दवाई देने से बचना चाहिए या बहुत ही सावधानी इसमें रखनी चाहिए। तो दोस्तों, अब हम ये जानते हैं कि किन लोगों को स्टेरॉइड दिया जा सकता है। दोस्तों, जो कोरोना संक्रमित हो चुके हैं और जिनमें सीवियर कंडीशन में जो पहुंच चुके हैं उनको स्टेरॉइड दिया जाना चाहिए, परंतु ये स्टेरॉइड्स खुद को नहीं लेना चाहिए दोस्तों, ये डॉक्टर की सलाह से डॉक्टर द्वारा ही दिए जाने चाहिए। तो दोस्तों, ये एक सामान्य जानकारी है कि स्टेरॉइड जो है कैसे वर्क करता है और स्टेरॉइड के नुकसान क्या हैं, किन लोगों को स्टेरॉइड लेना चाहिए, किन लोगों को स्टेरॉइड से बचना चाहिए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और ज्ञानवर्धक जानकारी हम अगले वीडियो में आपको देंगे। धन्यवाद दोस्तों।